नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम सादा ब्लाउज की cutting करने वाले हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारे ब्लाउज की जो लंबाई है तेरह इंच है, तो हम इसे तेरह इंच पे एक निशान लगा देंगे। हम गला ले लेंगे अढ़ाई इंच पे, शोल्डर ले लेंगे तीन इंच पे, आर्म होल ले लेंगे पाँच इंच पे। तो देखिए हमने इसे पाँच इंच पे एक निशान लगा दिया है और लाइन खींच दिया है। तो देखिए हम इसे बत्तीस इंच का बना रहे हैं, तो हमने इसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है, तो हमारा दोनों साइड से half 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 inch extra रहेगा, तो हमारा मतलब दो इंच एक्स्ट्रा हो जाएगा। तो हमने इसमें देखिए इस तरह से हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है। टोटल हमारा फिटिंग जो आएगा आठ पे आएगा। देखिए हमने यहाँ से हमारा तीन इंच है, तो हमने यहाँ पे तीन इंच ले लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे एक इंच पे निशान लगाएंगे और आर्म होल का शेप दे देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इसे गोलाई दे दिया है आर्म होल का, और यहाँ से हम एक लाइन खींच देंगे। देखिए हमने इसमें एक लाइन खींच दिया है। ये हमारा बैक साइड है, तो हम इसमें गला लेंगे आठ इंच पे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे गोल गला बना दिया है इस तरह से, तो हम इसे अब cutting कर देंगे। तो देखिए ये हमारा cutting हो गया है। अब हम इसका जो ये गला है, गले को cutting करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे गले को cutting कर दिया है। तो देखिए हमारा ये कटने के बाद इस तरह से दिखाई देगा। हमने ये बैक पार्ट की cutting की है, अब हम इसमें फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये चौदह इंच पे हमारा जो फ्रंट वाला पार्ट था उसमें हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया, क्योंकि हमने एक ही साइड में नीचे की तरफ से मोड़ना है। हमें इसमें बेल्ट वाला बना रहे हैं, तो बेल्ट वाले में हमारा हाफ इंच ऊपर के साइड में जाएगा और हाफ इंच हमारा नीचे के साइड में, तो हम इसलिए चौदह इंच इसमें लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हम इसमें चौदह इंच पे निशान लगा देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो बैक पार्ट है हम इसे रखेंगे, इस तरह से इसे रख दिया है। हम इसे एक इंच एक्स्ट्रा ही लेने वाले हैं, तो हम इसे थोड़ा बढ़ा के लेंगे। हम यहाँ पे निशान लगा देंगे।
हम अब इस पे फ्रंट पार्ट की cutting करेंगे। हमने बैक पार्ट की cutting कर ली है। तो देखिए हमारा जो फ्रंट पार्ट है इसका लंबाई हम साढ़े चौदह इंच लेंगे। तो देखिए हमने निशान लगा दिया है। अब हम गला अढ़ाई इंच पे ले लेंगे, शोल्डर तीन इंच पे ले लेंगे, आर्म होल साढ़े पाँच पाँच इंच पे ले लेंगे और यहाँ से हमारा आर्म होल आ रहा है जितना उतना ले लेंगे। देखिए हम यहाँ से इसे गुलाई शेप देंगे तो यहाँ पे एक इंच पे एक निशान लगा देंगे और यहाँ से हम इस तरह से गोलाई शेप दे देंगे। यहाँ से हम ले लेंगे साढ़े ग्यारह इंच। हम यहाँ से जो साढ़े ग्यारह पे निशान लगाए यहाँ से एक लाइन खींच देंगे। और अब हम गला लेंगे। देखिए गला है हमारा साढ़े सात इंच। हमें इस तरह से गले पे शेप देना है गहराई देते हुए। देखिए हमें यहाँ पे तीन इंच पे एक निशान लगाना है और इस तरह से इसे थोड़ा सा हल्का सा गोलाई देना है। इस तरह से हम इसे गोलाई दे देंगे और cutting कर देंगे। देखिए जो हमारा ये बीच वाला भाग है यहाँ से हमें इस तरह से नाप लेना है। साढ़े ग्यारह हमारा आना चाहिए। हमारा देखिए साढ़े ग्यारह आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स हमारा ये फ्रंट पार्ट का ऊपर वाला साइड और ये बेल्ट वाला साइड दोनों हमने cutting कर लिया है। ये हमारा बैक पार्ट और ये फ्रंट पार्ट हो गया। अब हम बाही की cutting करेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमारे बाही का लंबाई है छः इंच, चौड़ाई है सोलह इंच। देखिए फ्रेंड्स हमने कपड़े को इस तरह से मोड़ लेना है। इस साइड से हमें चार पॉइंट दो इंच लेना है। अब हमें गोलाई देना है। अब हम इसे cutting कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स हमने ये बाही को cutting कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स ये हमारा बाही वाला भाग है, ये हमारा फ्रंट भाग है और ये हमारा बैक भाग है। तो हमने ये तीनों भाग को cutting कर लिया है। अब हमें इसे अस्तर पे cutting करना है।
देखिए फ्रेंड्स, हमने ये साड़ी के कपड़े पे अस्तर वाले कपड़े को इस तरह से रख दिया है। हमारा ये कपड़ा जो है डबल है, देखिए इस तरह से। अब हम इसे काट देंगे। तो हम थोड़ा एक्स्ट्रा ही काटेंगे कि हमें बाद में, क्योंकि ये कपड़ा जो है थोड़ा खुलने वाला है, इसलिए हम थोड़ा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कपड़ा काटेंगे। देखिए हमने ये बेल्ट का भी cutting कर दिया है। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये बाही का भी cutting कर दिया है। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये जो हमारा बाही का भाग है और ये बैक फ्रंट पार्ट का जो भाग है और ये बैक पार्ट हमने चारों को cutting कर लिया है साड़ी के कपड़े पे। तो आपको अगर यह cutting वाला वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ये हमारा cutting पार्ट वन है, हम सिलाई का जो पार्ट टू है उस नेक्स्ट वीडियो में आपको डाल देंगे। अगर आपको हमारा सिलाई वाला वीडियो देखना है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम जब सिलाई वाला वीडियो डालेंगे तो अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा यह जो वीडियो है सिलाई वाला आप तक पहुंच जाएगा। और पसंद आए तो शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स में। तो thank you friends.